south china sea अक्सर हाँ न्यूज़ में रहता है, अभी भी न्यूज़ में, थोड़ा बहुत पढ़ लेना है इसके ऊपर में। south china sea में देखो, south china sea को थोड़ा सा देख लो और कुछ कुछ आइलैंड्स के नाम है उसको नोट कर लेना तुम, ठीक है। ये मैं आप देखो और यही चीज़ आपने याद रखनी south china sea के अंदर में। यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो ये इस पूरे रीजन को ऐसा बोलते हैं, यहाँ china है ऐसे, फिर कोरियन पेनिनसुला ऊपर निकल जाता है, तो यहाँ पे ना इसको बोलते हैं काउ टंग रीजन भी बोलते हैं और इसी को नाइन डैश लाइन भी बोलते हैं इस क्षेत्र। काउ टंग क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर आप इसको शेप देखिएगा तो गाय की जीभ जैसा आपको नजर आता है। इसमें जो भी इस इस पूरे रीजन के अधिकांश पार्ट को south china sea dispute ऐसे ही समझ लो कि South China Sea Indo Pacific region के अंदर china के चाइनीज पेनिनसुला के सदर्न रीजन में और साउथ ईस्ट एशियन रीजन में पड़ता है, पहली बात। दूसरी बात, नाइन डैश लाइन को आधार बनाते हुए china इस मैरीटाइम रीजन के अधिकतर क्षेत्र पर अपनी एक्सक्लूसिव कंट्रोल का दावा करता है। रिसेंट पास्ट में china ने अपने दावे को बढ़ा दिया है और उसको अग्रेसिव या आक्रामक रूप से उसको आ, उसको उस उस दावे को बराबर करता रहा है, जिसकी वजह से कई सारे दक्षिण एशियाई देश, साथ ही साथ ये आपका ताइवान और china के बीच में इस मुद्दे को लेकर के विवाद बढ़ता चला गया है। इसके अलावा बात ये याद रखनी है क्योंकि यह क्षेत्र व्यापार और संसाधनों के दृष्टिकोण से बहुत और सामरिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है, इस वजह से यहाँ यहाँ स्थायित्व में आने वाले किसी भी प्रभाव का वैश्विक जो भू राजनीति या भू अर्थ अर्थनीति है उसके ऊपर व्यापक असर पड़ने की संभावना है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो है आपको याद रखना है और इसी तरीके से आपको एग्जाम में इंट्रोड्यूस करना है किसी भी इशू को। ठीक है, तो अब चीज़ों को समझिए। ये दो तीन आइलैंड का नाम जरूर याद रखना है जिसपे china हमेशा अपना एक्सक्लूसिव कंट्रोल करता है। पार्सल आइलैंड, स्कारबोरो आइलैंड और स्पार्टली आइलैंड, ये तीन नाम याद रखना। पार्सल, स्पार्टली, दो तो याद हो जाएगा कम से कम। अच्छा, स्कारबोरो का स्पेलिंग अगर स्कारबोरो का याद नहीं होता है तो छोड़ देना, गलत मत लिख के आना, उससे रेपुटेशन खराब बनता है। एग्जाम में गलत चीज़ नहीं लिखने का। ये दो लिख देना, Paracel island, Spratly island and others, है ना, क्योंकि ये तीन ही नहीं है और भी हैं, बट ये तीन चर्चा में ज़्यादा रहते हैं। ओके, तो ये अब आते हैं आगे।
south china sea का इंपॉर्टेंस क्या है, तो देखो one third of maritime trade, ठीक है, पूरे विश्व का एक तिहाई समुद्री जो व्यापार होता है वो इसी मार्ग से होकर गुजरता है। बहुत ज़्यादा मरीन रिसोर्स है, मेटल भी है, फिश भी है, ठीक है, एनर्जी रिजर्व भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, ठीक है, crude oils, crude crude oil हो या फिर वो कौन सा गैस होता है, नेचुरल गैस वगैरह है, तो आपको मिलता है, ऑयल एंड गैस रिजर्व है यहाँ पे। और स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, स्ट्रैटेजिक लोकेशन इसलिए क्योंकि लड़ाई के अवसर पे चा, देखो चाइना का दुनिया का वन तिहाई और चाइना का करीब करीब पचासी प्रतिशत माल यहीं से होकर के गुजरता है। तो चाइना का ब्लॉकेड करने का सबसे अच्छा तरीका है इसको रोक दिया जाए, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है चाइना के लिए, और चाइना इसीलिए south china sea को बड़ा एग्रेसिवली उसका उसको ये करता है, ठीक है। अब कंसर्न्स इंडिया, अब देखें चाइना, अब यहाँ पे क्या है कि south china sea में अगर डिस्प्यूट, अभी क्या हुआ ना कि देखो रिसेंट में फिलीपींस ने एक्यूजिशन क्या लगाया है कि फिलीपींस बोलता है कि चाइना का कोस्ट गार्ड का वेसल जानबूझ के हमारे जहाज़ से टकरा गया, तो ना धक्का मारना, तो एक्चुअली में जाके इसके जहाज़ ने, चाइना के जहाज़ ने फिलीपींस का नॉर्मल व्यापारी जहाज़ था उसको धक्का मार दिया, ठीक है। और बोलता है यही फिलीपींस कहता है कि ये जो है इंटेंशनल है और इसके वजह से एस्केलेट हो गया टेंशन। अब मसला ये है कि south china sea का बात जो है ना, ये पहले इंटरनेशनल लेवल पे भी डिस्प्यूट के चलते जो है जा चुका है। तो ऐसे में आर्बिट्रेशन में फैसला जो है आसियान नेशंस के पक्ष में आया था और चाइना के नाइन डैश थियरी को रिफ्यूट कर दिया गया। बट फैसला और फैसले का इम्प्लीमेंटेशन के बीच में पावर मैटर करता है। तो पावर किसके हाथ में था? It was in favour of China, dominate करता है, और इसी चलते जो है आ, आ, वो मसला कुछ हुआ नहीं। और उसके बाद से चाइना ने, जैसे इंडो पैसिफिक में यूएसए का इन्फ्लुएंस बढ़ने लगा, चाइना ने south china sea के ऊपर में डिस्प्यूट में अपने पॉइंट को ज़्यादा एग्रेसिवली रखना शुरू कर दिया। अब इसके बाद में क्या है, इंडिया के लिए कंसर्न क्या है, हम कहीं वॉर नहीं चाहते, उसका कारण है कि वॉर होगा तो व्यापार घटेगा, अगर आपको धंधा करना है तो विश्व में शांति चाहिए, ठीक है। तो इसलिए आप देखिएगा जितना भी धंधा करने वाला कम्युनिटी है जो व्यापार करता है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको शांति प्रिय मिलेगा।
और नॉन वायलेंट रिलीजन को ही वो ज़्यादा प्रमोट करता है, अग्रेसिव नहीं होगा वो लोग। तो अगर आपको चाहिए तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की बात बात इंडिया करता है, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो ट्रेड रूट्स हमारे लिए भी खुलेगा और बाकी लोगों से हम कोऑपरेट कर पाएंगे, हम जहाँ जहाँ जाएंगे इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी बढ़ेगा। अच्छा, मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए भी important because it is very close to India का इंडियन ओशन या अंडमान सी के, इट इज़ वेरी क्लोज। उसके बाद क्या है, रीजनल स्टेबिलिटी की बात आ जाती है। रीजनल स्टेबिलिटी मतलब क्षेत्रीय स्थायित्व की बात आ जाती है, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम मान लो कि अगर इरप्ट हो जाता है, पूरा का पूरा जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र है ये जो है बहुत ज़्यादा डीस्टेबलाइज हो जाएगा। That is not in the good interest of India. India के जो डॉक्ट्रिन्स हैं, जैसे सागर डॉक्ट्रिन है इंडिया का, सिक्योर्ड एंड सिक्योरिटी, क्या था, हाँ, security and growth for all in the region, ये है पूरा सागर, ठीक है। तो ये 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 हैम्पर कर जाएगा इंडिया का, इंडिया का एक्ट ईस्ट पॉलिसी हैम्पर कर जाएगा, तो इसलिए इंडिया को चाहिए। स्ट्रैटेजिक पार्टनर्स इंडिया के बहुत सारे हैं उस क्षेत्र में, जैसे अभी आप देखोगे तो फिलीपींस को इंडिया सामान वगैरह भेजता रहता है, अब तो मिसाइल विसाइल भी दे रहा है कि जा जरूरत पड़ेगी तुमको आज नहीं कल, तो थोड़ा मजबूत रहने का, ठीक है। तो अपन ब्रह्मोस को लेकर के भी दे रहे हैं उसको, ठीक है, उसको मजबूत कर रहे हैं अपन थोड़ा। रूल ऑफ लॉ चाहिए भाई इंटरनेशनल रिलेशन में, क्योंकि आप यहाँ रूल ऑफ लॉ लिखिए तो आप बताइए कि rule of law international relation में इंडिया के डीपीएसपी को इंडिया परस्यू करता है, आर्टिकल 51, तो उसकी बात कीजिए। Act east policy, bilateral relations बहुत सारे देशों के साथ ये सब हैम्पर करेगा, तो इंडिया नहीं चाहता ऐसा। तो क्या है, अब देखो कंक्लूजन क्या, वो सिंपल सा, south china sea dispute जो है डिप्लोमेटिक सॉल्यूशंस की मांग करता है ना। तो दक्षिण चीन सागर जो इशू, तो इसमें क्या करना चाहिए, क्षेत्रीय शांति वगैरह थोड़ा सा हो जाए, डिप्लोमेटिक सोल्यूशन हो, वॉर वगैरह नहीं चाहिए, और इंटरनेशनल लॉ कॉपरेशन यही सब को हम लोग प्रमोट करें तो ज़्यादा अच्छा है। और रीजनल स्टेबिलिटी और प्रोग्रेस में ही पूरे एशिया का राइज निहित है। बोलेंगे हम लोग लिख सकते हैं कि twenty first century can be owned and dominated by Asia if the emerging, uh, if the powers of Asia join hand together and not conflict with each other. The, uh, inter, uh, the diplomatic and peace amicable resolution of uh, the South China Sea can be a good starting point in this. में एक अच्छा कदम, ठीक है। इस तरह से आप इसमें लिखिए। <clears throat> अब यहाँ से हम लोग जो है कल करते हैं दसवां नंबर टॉपिक से, ऐसे चलेगा हम लोग का जितना करना है टॉपिक सब। अभी टाइम है तुम लोग का, हम वैसे तो बीस दिन का प्रोग्राम बनाए हैं, बट इफ़ नीड अराइजेस तो हम लोग एक आध दिन एक्सटेंड, ठीक है। और मे भी किसी दिन दो घंटे से थोड़ा एक आध घंटा ज़्यादा भी। अच्छा चलो, ऑनलाइन में भी आई होप कि सबको समझ में आया होगा।
Nice explain, thank you sir, okay thank you to all of you. अभी पढ़ाई वढ़ाई करो अच्छे से, मेंस वेंस निकालो, बनो आई एस वाई एस, क्या दिक्कत।